हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अपने Cubase 5 के अंदर Stylus RMX को कैसे ऐड कर सकते हो और उसके अंदर जो लाइब्रेरी होती है ढोलक, तबला, रिदम बनाने के लिए, उनको आप कैसे इस Stylus RMX के अंदर ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, ये पूरी की पूरी लाइब्रेरी है। ढोलक, तबला, हर एक ताल का आपको इसके अंदर सैम्पल्स मिलता है जिसके अं-, जिससे आप एक गाने का नया रिदम बना सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो, अगर आप इस फोल्डर को खोलते हो तो इसके अंदर भी कई सारे आपको फोल्डर मिलते हैं और इसके अंदर 82 का आपको कई सारा लूप्स यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग ताल और अलग-अलग बीपीएम का आपको मिलेगा, जिससे आप किसी भी गाने के रिदम को यहाँ पे आप आसानी से बना सकते हो। तो अभी हम आपको बताएंगे कि इसको आप कैसे लाइब्रेरी को ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले आता है Stylus RMX। तो इसको बहुत ही सिंपल होता है इंस्टॉल करने के लिए। दो सेटअप होते हैं, दो सेटअप को आपको इंस्टॉल कर लेना है और उसका डीएलएल फाइल मिल जाएगा जो कि आपको Cubase 5 के अंदर आपको पेस्ट कर देना होता है। फिर आप डिवाइस पे आकर के अपना अपडेट कर दीजिएगा और आपका जो Stylus RMX होगा वो Cubase 5 के अंदर ऐड हो जाएगा। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने Cubase 5 के अंदर जो Stylus RMX जो आपने डाला है उसके अंदर आप लाइब्रेरी कैसे ऐड कर सकते हो। तो अभी हम आपको दिखाएंगे, साउंड चेक के अंदर जाते हैं। सबसे पहले तो इसके अंदर कुछ होते हैं जैसे क्लिप्स आते हैं, लेकिन ढोलक सैम्पल्स नहीं होते हैं। तो हम क्या करेंगे, कोर लाइब्रेरी के अंदर आएंगे और यूजर, यूजर लाइब्रेरी के अंदर आ जाएंगे। तो इसके अंदर देखो एक ही फोल्डर आपको मिलेगा, ये देख सकते हैं एक फोल्डर मैंने यहाँ पे डाल, डाल के रखा है इसके अंदर। नेक्स्ट फोल्डर हम आपको बताएंगे कैसे हम इसके अंदर डालेंगे और कहाँ पे डालेंगे। तो ये देख सकते हैं, इसको हम लगभग दो फोल्डर, तीन फोल्डर हम यहाँ पे ले रहे हैं और यहाँ से कर लेंगे कॉपी। ठीक है, ये मैंने डाल के रखा है पहले से ही, तीन फोल्डर मैंने कॉपी किए। और फिर आपको आना है सी ड्राइव के अंदर, और सी ड्राइव के अंदर आने के बाद में आपको आना है प्रोग्राम फाइल के अंदर, और यहीं पे आपको सेज का फोल्डर मिलेगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। और फिर सेज लाइब्रेरी का फोल्डर मिलेगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आपको मिलेगा यूजर लाइब्रेरी, यूजर लाइब्रेरी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो एक लाइब्रेरी मैंने ऐड करके रखा है ऊपर वाला बॉलीवुड ग्रुप के नाम से है। सेकंड लाइब्रेरी जो तीन मैंने कॉपी किया था इसी के अंदर हम यहाँ से पेस्ट कर देंगे तो वो भी उसके अंदर पहुँच जाएंगे। तो ये तब तक इसको लगभग तीन चार जी बी की ये फ़ाइल है, तो इसको पढ़ने में लगभग दो चार मिनट का टाइम लग जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो इसका जो फाइल साइज़ है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो तीन लाइब्रेरी हैं इसके अंदर, वो साथ में यहाँ पे पढ़ेंगी। तो ये पढ़ जाएँ उसके बाद में बताते हैं कि कैसे आप इसको अपने स्टाइलस के अंदर ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो टिक लगा देंगे, कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा इसका प्रोसेसिंग। और इसमें लगभग चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा, जिस हिसाब से आपका फ़ाइल का साइज़ है। ये पड़ जाए उसके बाद बताएंगे कि इसको आप कैसे इसके अंदर लाओगे, तो वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो जैसे आप यूज़र लाइब्रेरी के अंदर आओगे और यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो जितनी भी लाइब्रेरी आप ऐड करोगे उसके नीचे यहाँ पे ऐड होती चली जाएंगी और उसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो उसका लाइब्रेरी का जितना भी फोल्डर होगा वो सारा यहाँ पे खुल जाएगा। तो इसके लिए आपको दोबारा से इसको रिमूव करके इसको आपको दोबारा से लेना पड़ेगा। तो तब तक ये पढ़ रहा है, इसको पढ़ जाने देते हैं पहले, उसके बाद में बताते हैं कि कैसे आप इसको दोबारा से ले सकते हैं। ये देख सकते हैं अट्ठारह परसेंट यहाँ पे हो चुका है, तो थोड़ा आपको और यहाँ पे वेट कर लेना है। तो अभी देख सकते हो तीनों लाइब्रेरी यहाँ पे ऐड हो चुकी हैं। अब आपको आना है फिर से Cubase 5 के अंदर और फिर ऐड इंस्ट्रूमेंट ट्रैक और उसके बाद में Stylus RMX के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको ओके कर देना है और जैसे आप ओके करोगे आपका Stylus RMX यहाँ पे साइड पे आ जाएगा। और यहाँ पे आपको इस मिडी के ऊपर जैसे आप जो बन जाता है इसके ऊपर आप जब क्लिक करोगे तो आपका Stylus RMX यहाँ पे खुल जाएगा। तो ये खुल चुका है, हम ऐसे ही क्लिक कर देंगे इसके ऊपर, फिर से साउंड चेक के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे आना है कोर लाइब्रेरी और यहाँ पे यूजर लाइब्रेरी के अंदर मैंने डाला था, इस पर क्लिक कर देना। और जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अभी यहाँ पे केवल एक ही लाइब्रेरी दिख रही है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो जितना भी लाइब्रेरी, लाइब्रेरी आप इसके अंदर ऐड करोगे वो सारा ऐड हो जाएगा। जैसे इसमें से कोई भी आप हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो वो सारी लाइब्रेरी यहाँ पे ओपन होके आ जाएगी। तो आपने देखा कि किस तरह से आप अपने Stylus RMX के अंदर जो लाइब्रेरी होती है उनको आप कैसे ऐड करा सकते हो। बहुत सारी लाइब्रेरी हैं और उसके अंदर आपको हर टाइप का सैम्पल्स मिल जाता है, जिससे आप किसी भी गाने का रिदम हो आप बना सकते हो, चाहे आपका भजन हो या फिर सेट सॉन्ग हो, किसी भी तरह का हो, कव्वाली सॉन्ग हो, आप उसका रिदम बना सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग B P M, B P M का आपको सैंपल मिलता है। अभी तो मैंने सिर्फ एक ही लाइब्रेरी को ओपन किया है और यहाँ पे कई सारी लाइब्रेरी हैं जो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो अगर आप ये लेना चाहते हो तो बहुत ही कम प्राइस में आपको ये दे दिया जाएगा। आपको लिंक डिस्क आपको हमारा जो मोबाइल नंबर है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमसे WhatsApp पे बात कर सकते हो, डायरेक्ट कॉल कर सकते हो और बहुत ही कम प्राइस में ये पूरा डाटा दे दिया जाएगा। चालीस जी चालीस जी बी के लगभग में आता है Stylus RMX, वो पूरा आपको दे दिया जाएगा और भी कम प्राइस में, जिससे आप एक गाने का नया रिदम बना सकते हो।